Big Bash on the beat.
तो भाई लोग एपिसोड थर्ड की स्टार्टिंग में हमें दिखाया जा रहा है एक फ्लैशबैक जहाँ पर हमें एक केओस ब्रिगेड का जो बंदा है वो हमारे रियस, हमारे ईसे एंड बाकी सब पर जो है अटैक कर रहा है। एंड जो हमारी रियस है वो उसको बोल रही है कि मैं तुम्हें इस टाउन को चोट नहीं पहुँचाने दूंगी। एंड इसके बाद जो केओस ब्रिगेड का बंदा है वो उन पर एक अटैक रिलीज़ करता है। फिर अचानक से सीन शिफ्ट होता है जहाँ पर हमें दिखाया जा रहा है कि आसिया और ईसे ट्रेन कर रहे हैं। एंड अब वहाँ पर जेनोविया एंड वहाँ पर कीबा भी आ गया है। एंड वो दोनों हमारे ईसे से कह रहे हैं कि हम दोनों भी तुम्हारे साथ ट्रेन करेंगे। एंड अब शुरू होता हमारा इंट्रो। अब इंट्रो खत्म होने के बाद हमें दिखाया जा रहा है कि जितने भी ईसे और उसके जो क्लासमेट्स हैं अब वो क्योटो के डिफरेंट डिफरेंट प्लेसेस को अब विजिट करते हैं एंड घूमते हैं, जहाँ पर हमें दिखाया जा रहा है कि ईसे अच्छी खासी फ़ोटोज़ भी लेता है हमारे जेनोविया एंड हमारे आसिया की। एंड अब दिखाते हैं कि वो एक जगह रेस्ट लेते हैं जहाँ पर दिखाते हैं कि जो एक बुढ़ा इंसान है वो पता नहीं अश्लील बातें कर रहा होता है एंड क्या ही होना था। ये सुनने के बाद हमारा मोटो हामा और हमारा मेटसुडो है उनकी बकचोदियाँ शुरू हो जाती हैं। इसके बाद दिखाते हैं कि जो हमारी आकेनो है वो हमारे इसे को कॉल करती है एंड वो हमारे इसे को बताती है कि अभी जो तुमने फ़ोटोज़ भेजी हैं सो उस फोटोज़ को हमारी कोने को ने भी देखा है एंड कोने को रियलाइज़ करती है कि तुम्हारी फ़ोटोज़ में जो फॉक्स योको हैं वो भी अपीयर हो रहे हैं। एज आप स्क्रीनशॉट में देख सकते हैं। फॉक्स योको वही लोग हैं जिन्होंने इसे एंड उनके बाकी क्लासमेट्स को अटैक करा था एपिसोड नंबर टू में। एंड अब जो हमारा ईसे है वो रियलाइज़ करता है कि जो फॉक्स योको है उन्होंने उन सबको घेर लिया है। एंड उसके बाद जो हमारा ईसे है वो कहता है कि आकेनो मैं तुमसे बाद में बात करता हूँ। एंड वहाँ पे रोज़ा से भी आती है। एंड उसके बाद जो हमारी रोज़ा है वो उन सबको बताती है कि अजाज़ल ने इन लोगों को हायर करा है तुम लोगों को उठाने के लिए। एंड ये सुनने के बाद जो हमारा ईसे है वो काफ़ी ज़्यादा सरप्राइज़ होता है। एंड इसके बाद हमें दिखाया जाता है कि जो फॉक्स योको के मेंबर्स हैं वो हमारे ईसे हैं एंड बाकी सबको उनके मैंशन ले जाते हैं जहाँ पर वो उनके लीडर यानी कि कुनो से मिलते हैं जो कि यासाकी की बेटी है। एंड इसके बाद जो हमारी कुनो है वो हमारे ईसे एंड बाकी सबसे माफ़ी मांगती है उन पर अटैक करने के लिए। एंड इसके बाद जो हमारा ईसे है वो कहता है कि तू टेंशन मत ले, तूने हम पर इसलिए अटैक करा क्योंकि तेरे को अपनी मदर की फिक्र है। एंड इसके बाद जो हमारी कुनो है वो हमारे ईसे से एंड बाकी सबसे मदद मांगती है उसकी मदर को ढूंढने के लिए, एज इसमें कियोस ब्रिगेड का ही हाथ है। एंड इसके बाद जो हमारा ईसे है वो इस चीज़ से अग्री करता है कहते हुए कि यस हम तुम्हारी हेल्प करेंगे। एंड उसके दिमाग में अलग ही खिचड़ी पक रही होती है कि अगर उसने कुनो की माँ को कि अगर उसने कुनो की माँ को बचा लिया तो कुनो की माँ उसे क्या क्या चीज़ें देगी उसको गिफ्ट में एज अ रिटर्न। एंड उसके बाद जो हमारा अज़ाज़ल है वो कहता है कि अभी के लिए तुम अपनी ट्रिप को फुलेस्ट एंजॉय करो एंड अगर कुछ होता है तो उसके लिए तैयार रहना। एंड इसके बाद हमें ये भी पता चलता है कि जो कुनो है वो हमारे ईस एंड बाकी सबकी आगे की जो ट्रिप है वो उनको इंस्ट्रक्ट करेगी, यानी उनके साथ ही घूमेगी, उनको घुमवाएगी। अब सीन शिफ्ट होता है हमारे रियस, अकेनो एंड हमारे कोनेको पे जो कि बात ले रहे होते हैं एंड अपनी अलग ही बकचोदियाँ पेल रहे होते हैं कि इसे कैसा होगा, ठीक होगा कि नहीं होगा, एटसेट्रा एटसेट्रा।
जिसमें मेरा कोई भी इंटरेस्ट नहीं है। एंड I think कि आप लोगों को अभी इतना मन नहीं होगा इन चीज़ों को सुनने का। सो अगर आपको इस सीन को एंजॉय करना है तो प्लीज़ आप एपिसोड को विजिट कीजिए एंड इस सीन को बढ़िया से देखिए। अब सीन शिफ्ट वापस हमारे ईसे पर होता है, जहाँ पर हमें दिखाया जाता है कि जो हमारी आसिया है वो हमारे ईसे को विजिट करने आई हुई है। एंड आसिया बताती है कि हमारी जेनोविया एंड इरीना भी जो है यहाँ पर आ रही हैं। एंड इसके बाद जो हमारा ईसे है वो कहता है ये तो गलत टाइमिंग हो गई, क्योंकि मोटो हामा एंड मेट्सुडो भी इसी टाइम पर हमारे ईसे के पास आ रहे हैं। तो जो हमारे ईसे है वो हमारे आसिया को एक कबर्ड में छुपा देता है, सब स्क्रीनशॉट में देख सकते हैं। एंड उसी टाइम मोटो हामा एंड मेट्सुडो वहाँ पर आ जाते हैं कि ईसे कहाँ पर है तू, जल्दी से चल, जल्दी से चल, हमें हमें लड़कियों को बात लेते हुए ताड़ना है। एंड फिर वो देखते हैं कि हमारा ईसे है ही नहीं, तो वो दोनों अकेले ही चल जाते हैं। एंड इसके बाद हमें दिखाते हैं कि जो हमारी आसिया होती है वो हमारे ईसे से कहती है कि तुमने रियस को किस करा था। तो जो हमारा ईसे वो बोलता है वो सिर्फ एक गुड बाय किस थी। तो जो हमारी आसिया है वो हमारे ईसे से कहती है कि अगर तुम रियस को किस कर सकते हो तो मेरे को भी तो कर सकते हो। एंड then फिर वो ईसे को किस कर देती है, एज आप स्क्रीनशॉट में देख सकते हैं। एंड इसी टाइम एंट्री होती है हमारे जेनोविया एंड हमारे इरीना की। एंड इसके बाद सीन शिफ्ट होता है हमारे रोज़ा विसे पे, जो कि स्टेयर केस पे लड़कियों के फ़ौज के साथ तैयार है हमारे ईसे को रोकने के लिए, क्योंकि रोज़ा वीसे को ऑफकोर्स पता है कि ईसे से बड़ा हरामी इंसान कोई नहीं है। अब सीन शिफ्ट होता हमारे ईसे, आसिया, जेनोविया और हमारे इरीना पे, जहाँ पर जो हमारी जेनोविया है वो कहती है कि अब मेरी बारी है एंड उसके बाद इरीना तेरी बारी है। एंड उसके बाद जो हमारी जेनोविया है वो हमारी इरीना से कहती है कि कैसे कि कैसे एक मर्द से आशिकी की जाती है। एंड उसके बाद जो हमारी जेनोविया है वो हमारी ईसे से कहती है कि शुरू हो जा, चल अब हम बेबी पैदा करने वाले हैं। एंड भाई ये जो सीन था भाई, प्लीज़ भाई लोग एपिसोड को जाकर देखो, आप इस चीज़ को बहुत बढ़िया तरीके से इंजॉय कर सकते हो। अब सीन शिफ्ट होता है रोज़ अवीसे पे एंड उसकी लड़कियों की जो फ़ौज है उन्होंने मोटो आमा और मैत्सुडो की कुटाई कर दी है क्योंकि वो उन्हें देखने आ रहे थे। एंड इसके बाद वो सरप्राइज़ होती है कि इसे क्यों नहीं है। एंड उसके बाद जो एक लड़की है वो बोलती है कि मैम आसिया और बाकी सब तो है ही नहीं। एंड इसके बाद सीन शिफ्ट होता है वापस हमारे ईसे पर, जहाँ पर हमें दिखाया जा रहा है कि जेनोविया जो है वो फोर्स आउट कर रही है हमारे ईसे को। एंड इसके बाद जो हमारा ईसे है वो वहाँ से बचकर निकलने की कोशिश कर रहा होता है, लेकिन गलती से वो फिसल जाता है एंड गिर जाता है हमारी इरीना पे, एज आप स्क्रीनशॉट में देख सकते हैं। एंड इसके बाद जो हमारी इरीना है वो कितने प्यार से कह रही है कि ईसे ये मेरा फर्स्ट टाइम है, मुझे नहीं पता कि इसके बाद क्या करना है, तो प्लीज़ थोड़ा केयरफुली हैंडल कर रही हो इस चीज़ को। एंड जो हमारा ईसे है वो इस चीज़ को करना तो नहीं चाहता, बट अब उसको मजा आने लग गया है। बट इतने में ही एंट्री हो जाती है हमारे रोज़ा वीसे की, एज आप स्क्रीनशॉट में देख सकते हैं। अब सीन शिफ्ट होता है अगले दिन, जहाँ पर हमें दिखाया जा रहा है कि जो हमारा ईसे है वो सोच रहा होता है कि वो बाकी लड़कियों के साथ वो रिलेशनशिप क्रिएट नहीं कर सकता क्योंकि वो ऑलरेडी हमारे प्रेसिडेंट यानी रियस के साथ है। एंड इसके बाद वो मिलता है हमारे मैत्सुडो एंड मोटोहामा के साथ, जो कि गंदी तरीके से कुट रखे हैं, सब स्क्रीनशॉट में देख सकते हैं। एंड इसके बाद एंट्री होती है हमारी कुनो की, क्योंकि आज की जो गाइड है उन लोगों की वो हमारी कुनो ही है। एंड उसके बाद दिखाते हैं कि जो हमारी कुनो है वो उन सबको बहुत बढ़िया बढ़िया जगह घुमाती है, सब स्क्रीनशॉट में देख सकते हैं। उसके बाद वो साथ में लंच भी करते हैं। एंड then finally जो कुनो है वो हमारे कीबा से भी मिलती है, एज आप स्क्रीनशॉट में देख सकते हैं। इसके बाद दिखाते हैं कि जिस रेस्टोरेंट में वो जा रहे थे वहाँ पे ऑलरेडी हमारे अजाज़ल एंड रोज़ा से बैठे हुए हैं, जहाँ पर जो अजाज़ल है वो ड्रिंक कर रहा होता है एंड वो हमारे रोज़ा से को टॉन्ट मारते हुए कहता है कि तुम ड्रिंक नहीं करते हो डे टाइम में, इसलिए तेरा कोई भी बॉयफ्रेंड नहीं है। एंड ये सुनने के बाद जो हमारी रोज़ा है वो एक के बाद एक शॉट मारती है, सब स्क्रीनशॉट में देख सकते हैं। अब दिखाते हैं कि इसे एंड बाकी सब जो है वो एक ब्रिज पर ट्रैवल कर रहे होते हैं एंड जो हमारी कोनोऊ है वो बता रही होती है कि अगर इस ब्रिज पे तुम चलते चलते पीछे देख लिए तो तुम्हारी जितनी भी मेमोरीज हैं वो सारी वैनिश हो जाएंगी। एंड इसके बाद दिखाते हैं कि उनके ब्रिज के अराउंड जो है एक फॉग क्रिएट हो चुका है, सब स्क्रीनशॉट में देख सकते हैं। एंड इसके बाद जो हमारा ईसे वो कहता है कि ये तो बहुत ही फेमिलियर सा लग रहा है। एंड इसके बाद वहाँ पर की बात है और वो बताता है कि ये तो वही चीज़ है जिसके बारे में अजाज़ल बता रहा था। एंड अब एंट्री होती है हमारे अजाज़ल की, जो कि बताता है कि हमारे पीछे जितने भी लोग हैं वो सब गायब हो चुके हैं एंड हम सब जो है एक डिफरेंट रेल में पहुँच चुके हैं। एंड इसके बाद जो हमारी कोनोऊ है वो कहती है कि ऐसा नहीं हो सकता, क्योंकि वो बताती है कि जिस मिस्ट में उसकी मदर डिसअपियर हुई थी वो यही मिस्ट है। एंड ये सुनने के बाद जो हमारा ईसे है वो समझ जाता है कि ये जितने भी लोग हैं कि ये जो कर रहे हैं वो केओस ब्रिगेड के ही लोग हैं। एंड इसके बाद दिखाते हैं कि उस मिस्ट में से एक अटैक आता है जिसको डिफेंड करने के लिए अजाज़ल भी एक अटैक फेंकता है, लेकिन अजाज़ल का जो अटैक है वो उस अटैक के सामने बहुत ही फीका पड़ता है एंड अजाज़ल जो है उड़ता हुआ चले जाता है। एंड इसके बाद मिस्ट में से एक बंदा निकल के आता है एंड वो बताता है nice to meet you Azazel and red dragon emperor, यानी कि हमारे ईसे को। एंड इसी के साथ high school DxD के सीजन 4 का एपिसोड नंबर 3 यहीं खत्म होता है और ये वीडियो भी।